नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। तो आज एक portfolio review कर लेते हैं, portfolio review. तो portfolio review करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि मैं हर एक portfolio डिटेल्स में शेयर review करता हूं, तो उसके लिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो आप अगर आज, आज के दिन अगर आप लोग भेज रहे हैं portfolio के रिक्वेस्ट, तो ऐसा मत मानना कि कल ही मैं आप, आप लोग का portfolio review कर दूंगा। तो थोड़ा सा टाइम रख-, लगता है, क्योंकि बहुत सारा एनालिसिस लगता है, फिर, अ, वीडियो बनाना पड़ता है, अपलोड करना पड़ता है, थंबनेल बनाना पड़ता है, टाइम लगता है। इसीलिए एटलीस्ट टू वीक्स तक वेट कीजिए अपना, आप जब portfolio आप लोग शेयर कर रहे हैं दो हफ्ते तक वेट कीजिए। मैं हर एक portfolio review करूंगा हंड्रेड परसेंट, ये गारंटी है मेरा। जो भी आप लोग भेज रहे हैं हंड्रेड परसेंट मैं review करता हूँ, लेकिन थोड़ा टाइम लग जाता है। और उसके लिए सब्सक्राइब कर दिए चैनल को कि जब मैं portfolio आप लोगों का portfolio जब मैं, जब मैं अपलोड करता हूँ अपने चैन-, चैनल पे, आप लोगों के पास नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है, तो कि आप, आप लोगों का, अ, portfolio अपलोड हो चुका है। नहीं तो आप, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो नोटिफिकेशन नहीं जाएगा आप लोगों के पास, तो आप लोगों को पता नहीं लगेगा कि, कि आप लोगों का portfolio अपलोड हुआ है, review हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, पाँच सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, one two three four five. आप अपना, अ, लाइक कर दीजिए वीडियो और सब्सक्राइब कर दीजिए जाने से पहले। तो आगे बढ़ते हैं, तो आज का कमेंट ले लेते हैं एक, अ, ये कमेंट आया है मिस्टर नोबडी जी से। तो ये बोल रहे हैं कि ये एक, अ, ये एस आई पी चलता है इनका, एस आई पी चलता है। यूटीआई निफ्टी फिफ्टी में पाँच हज़ार, H D F C defence fund में पाँच हज़ार। ये एक नया फंड है जो लास्ट ईयर ही लॉन्च हुआ था, ठीक है, क्योंकि लास्ट ईयर में डिफेंस वाला सेक्टर काफ़ी भागा हुआ है, सारे पब्लिक से पीएसयू स्टॉक्स भी काफ़ी रैली दे चुके हैं, तो इसलिए ये लिए है। क्वांट स्मॉल कैप अच्छा है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप अच्छा है, टाटा डिजिटल फंड है अच्छा है। तो all, also once in a year I do lumpsum of fifty K in quant tax saver, ठीक है। लमसम का आज बात नहीं करेंगे, आज बस एस आई पी का ही बात करते हैं। और फिफ्टी के पराग पारिख, तो पराग पारिख ऑलरेडी यहाँ पे कवर्ड हो जाएगा आपका। तो following this from eight to twelve months, aggressive investor, time frame eight to ten years. ये बहुत ही बेहतरीन इनका एक स्टेटमेंट आया है कि मैं हमेशा अपने वीडियो में बोलता हूँ, दो चीज बोल दीजिए, अपना टाइम होराइजन कितना है, कि मान लीजिए पाँच साल है, दस साल है, पंद्रह साल है। लॉन्ग टर्म मत लिखिए, लॉन्ग टर्म मेरे हिसाब से एक लॉन्ग टर्म है, आपके हिसाब से दूसरा हो सकता है। और दूसरा है कि कैसा इन्वेस्टर है आप, एग्रेसिव इन्वेस्टर है कि कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है, कैसा है। तो ये बोलने से आसानी लगता है। तो आज का जो portfolio आज से जो स्टार्ट हो रहा है, तो एक डिफरेंट तरीके से स्ट-, अ, मैं portfolio review करने वाला हूँ। थोड़ा सा डेटा लगा के डिफ-, अ, अभी तक जो मैं बो-, बोलता था तो डायरेक्टली, अ, ये सब फंड्स देख के, एलोकेशन देख के मैं अपना व्यूज देता था। अभी आज से मैं आ-, आगे से जो भी portfolio शेयर होगा तो सब, सभी में मैं डेटा के बेसिस पे बात करूंगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, कैसा है कि नहीं है, तो ऊपर चलते हैं थोड़ा। ये जो आप लोगों का, आपका जो portfolio है मैं अपने टूल में लगाया हूँ, ये देख सकते हैं। तो इस, इसका खासियत क्या है, आपका जो जो भी आपको आपका फंड्स है वो दिख जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो मान लीजिए आप लिखे थे कि दस बारह महीने से इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो मैं पकड़ पकड़ लिया हूँ इसको कि आप लास्ट ईयर मार्च से स्टार्ट किए, 23 मार्च से। H D F C defence fund मई से स्टार्ट हुआ था, इसीलिए मैं मई से लिया हूँ। बाकी ये जो चार फंड है ये मैं मार्च 23 से स्टार्ट किया हूँ, यहाँ यहाँ पर दिया हूँ डेटा। तो जैसे जैसे आप देख सकते हैं तो करीबन अच्छा ही परसेंटेज मिल मिल गया होगा आपको अभी तक। ये यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए हाँ यहाँ पर देखिए Defense Fund में 74%, पराग पारिख में 39%, क्वांट स्मॉल कैप में 58%, टाटा डिजिटल फंड में 33%, यूटीआई निफ्टी 50 से 26%। तो काफी आपका प्रॉफिट अच्छे में रन कर रहे हैं आप। तो 44.5% का आपका एक्सआईआर है, तो फंड्स काफी अच्छे लिए हुए हैं आप, ठीक है। डिफेंस ये ये सारे फंड्स अच्छे हैं। Defense Fund का एक ही मैं बात बोलूंगा कि क्योंकि ये सेक्टोरल फंड है एक, ठीक है, और पीएसयू फंड सारे भाग चुके हैं अभी already, they are all over valued. तो यहाँ पर आ, मतलब एटलीस्ट जो आप बोले हैं आठ से दस साल तक रहेंगे तो रहना इसमें जरूर। बाकी सब में आप एग्जिट इसके पहले भी करने का सोच सकते हैं, लेकिन इसमें मत सोचिए पहले एग्जिट करने का, क्योंकि ये काफी साइक्लिकल रहता है, ऐसे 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 कि ऊपर नी, नीचे भागता रहता है, ठीक है। तो मान लीजिए आप यहाँ पे इन्वेस्ट किए और एग्जिट यहाँ पे करना चाहते हैं तो आपका कैपिटल लॉस हो जाएगा, तो वैसा मत कीजिए। तो इसमें भी आप आठ से दस साल का विजन रख के लीजिए। फिर आगे बढ़ते हैं, देख सकते हैं आपका इनका जो portfolio एग्रीगेट है, देख सकते हैं जायंट में इनका लगा हुआ है 51%, लार्ज कैप में 15%। तो मेनली फिफ्टी, सिक्सटी सिक्स परसेंट इनका लार्ज कैप में है पैसा अभी। लार्ज कैप कंपनीज में बोल रहा हूँ, ठीक है, लार्ज कैप फंड्स में नहीं है ये, ये लार्ज कैप कंपनीज है, क्योंकि क्योंकि एक स्मॉल कैप भी लार्ज कैप में लगाता है, मिड कैप भी लार्ज कैप में लगाता है, फ्लेक्सी कैप भी लार्ज कैप में लगाता है। तो टोटल जो लार्ज कैप का सेक्ट, इनका इन, इनका एलोकेशन है सिक्सटी सिक्स सिक्सटी फाइव परसेंट करीब बोल सकते हैं आप। मिड कैप में फिफ्टीन परसेंट है और स्मॉल कैप में नाइनटीन परसेंट है, जो कि ठीक है, एक एक मॉडरेट इन्वेस्टर के हिसाब से ठीक है। तो आप आप अगर आप लिखे हैं कि आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर है, ठीक है, आप अगर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं और तो आप स्मॉल कैप में थोड़ा एलोकेशन बढ़ा सकते हैं अपना, ठीक है। स्मॉल कैप में जो एलोकेशन कर रहे हैं आप वो फाइव थाउजेंड के जगह फाइव थाउजेंड के जगह मान मान लीजिए यूटीआई निफ्टी फिफ्टी से थो, थोड़ा सा कम करके, ठीक है, यूटीआई निफ्टी फिफ्टी दो हजार करके और यहाँ पे दो हजार ऐड कर सकते हैं, तो आपका एग्रेसिवनेस बढ़ जाएगा। यहाँ पे ग्रोथ स्टाइल भी देख सकते हैं, स्टाइल है लार्ज कैप में मैक्सिमम पैसा लगा हुआ है, ये कैप है कैपिटलाइजेशन लार्ज मीडियम और स्मॉल लार्ज कैप में। और इन्वेस्टर स्टाइल क्या है, वैल्यू मतलब एकदम ही कंजर्वेटिव, ब्लेंड मतलब कंजर्वेटिव और एग्रेसिव का मिक्स, और ये है ग्रोथ, ग्रोथ मतलब अच्छा खासा कंपनीज में ग्रोथ वाले कंपनीज में लगाए हुए पैसे, तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनता हुआ दिख रहा है। ये मैक्सिमम मेनली बनता अच्छा बनता है यहाँ पर, अगर यहाँ पर रहता है तो ये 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 अगर ब्लेंड ब्लेंड और मीडियम के बीच में रहेगा तो अच्छा रहेगा, यहाँ पर भी ठीक रहता है ग्रोथ और मेन मीडियम के बीच में, ठीक है। ये भी का, काफी ठीक है, दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, देखते रह, देख रह सकते हैं इनका पैसा मेनली लगा हुआ है 97% इंडिया में और बाकी 3% यूएस में लगा हुआ है, क्योंकि पराग पारिख जो फंड है ये लेके रखे हैं, पराग पारिख फंड, ये अपना एलोकेशन कुछ कुछ एलोकेशन जो है इनका वो फॉरेन इक्विटीज में जाता है, तो यूएसए के में अंदर 3% गया हुआ है इनका पराग पारिख से, बाकी 97% इंडिया में है जो कि बेहतरीन है। आगे बढ़ते हैं, इनका जो कंपनीज है उन, उन वो देख लेते हैं थोड़ा। कंपनीज देख सकते हैं, इन्फोसिस में हाईएस्ट लगा हुआ है इनका पैसा seventeen hundred rupees, H L, H L यहाँ से आया है, एच डी एफ सी का डिफेंस जो फंड है वहां से आया है, इन्फोसिस आया है टाटा डिजिटल फंड से, ठीक है, रिलायंस आया है क्वांट स्मॉल कैप फंड से, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स भी आया है H D F C defence fund से। तो देख सकते हैं giant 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 large cap giant giant, maximum पैसा इनका जायंट में लगा हुआ है, इसीलिए इनका लार्ज कैप का एलोकेशन और जायंट का एलोकेशन काफी हाई है। तो ये फंड्स के हिसाब से सही है। अगर आप जैसे आप बोल रहे हैं एग्रेसिव इन्वेस्टर है, अगर इन, थो, थो, थोड़ा सा अपना स्मॉल कैप का एलोकेशन बढ़ा सकता है तो बेटर रहेगा, ठीक है, क्योंकि स्मॉल कैप में बहुत सारे नीचे आके स्मॉल कैप एक दिख रहा है एस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स, ठीक है, मुझे पता नहीं ये क्या करता है, माइक्रोवेव का प्रोडक्ट्स बनाता है शायद, लेकिन ये मैं सुना नहीं हूँ इस फंड के बारे में, इस कंपनी के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं, देख सकते हैं कि सेक्टोरल जो एलोकेशन है कैसा दिया हुआ है। यहाँ पे देखें टेक्नोलॉजी में हाईएस्ट है 20%, कैपिटल गुड्स में है 18, फाइनेंशियल में है 16। तो इसका और इसका ये जो डिफरेंस है वो आइडियली 10% के ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो ये अच्छा चीज है जो आप देख रहे हैं कि ओनली 4% है, नहीं तो अगर बहुत सारा ज्यादा डिफरेंस हो, हो जाता है तो मतलब टेक, मतलब जो पहला एलोकेशन है उसमें सबसे ज्यादा पैसा लगा हुआ है आपका, तो वैसा अच्छा नहीं है, क्योंकि अगर ये, ये सेक्टर, पहला सेक्टर अगर बहुत सारा पैसा लगा हुआ है, ये सेक्टर अगर खराब हो जाएगा तो आपका पूरा portfolio डाउन चला जाएगा। अगर, अगर ये मान लीजिए टेक्नोलॉजी सेक्टर 24, 25 में अच्छा नहीं भी करे तो कैपिटल गुड्स और फाइनेंशियल है आपके पास संभालने, संभालने के लिए कि आपका एलोकेशन भी काफी अच्छा खासा दिया हुआ है। यहाँ पर सर्विसेज देख सकते हैं, एनर्जी में लगा हुआ है, कंज्यूमर स्टेपल्स, कम्युनिकेशन में काफी अच्छा, अच्छा खासा परसेंटेज लगा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो this is a good portfolio. आगे बात करते हैं तो नंबर ऑफ फंड्स इनका है, देख सकते हैं 5, जो कि टूल भी बोल रहा है कि नंबर ऑफ फंड्स 5 मतलब डाइवर्सिफिकेशन अच्छा हुआ है अपने फंड में। तो मोटा-मोटा मैं यही पर बात करूंगा जो मैं आपको सजेशन देना चाहता हूं, अगर आप लेंगे या, या फिर लेने से पहले जरूर अपना रिसर्च कर कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा कि यूटीआई निफ्टी फिफ्टी में थोड़ा हल्का सा एलोकेशन कम करके आप क्वांट स्मॉल कैप में बढ़ा सकते हैं, बाकी ठीक है। एच डी एफ सी फंड ज़्यादा देर तक बने रहिए इस फंड में, एग्जिट मत कीजिए। और बाकी सब क्वांट क्वांट टैक्स सेवर अच्छा फंड है, आप कर सकते हैं, क्योंकि ये 1.5 लाख तक ही मेनली करते हैं लोग टैक्स बचाने के लिए। और पराग पारिख में आप कर सकते हैं, पराग पारिख टैक्स, अच्छा टैक्स सेवर में बात कर रहे हैं पराग पारिख का, अच्छा तो दो टैक्स सेवर लेने का जरूरत नहीं है, आप एक ही टैक्स सेवर फंड चूज कर सकते हैं, आधा पराग पारिख या, या फिर क्वांट, देख लीजिए। मेरे हिसाब से तो एक, एक ही में काम चल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए गाइस तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, ठीक है, और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और जैसे मैं बोला कि अब आपका portfolio जो review करने का टाइम रहता है, एटलीस्ट दो हफ्ते टाइम दीजिए मुझे कि ऐसे डिटेल्स में अगर रिव्यू चाहते हैं कि मैं ऐसा नहीं करता एक दिन में पंद्रह portfolio review कर दिया अच्छे से बात भी नहीं कर, मैं एक दिन का एक ही portfolio review करता हूँ, अच्छे से टाइम लेके रिव्यू करता हूँ ताकि व्यूअर्स का हेल्प हो सके थोड़ा। और मेरा हेल्प कर देने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। सब्सक्राइब तो अपने हेल्प के लिए भी कीजिए कि आपका portfolio जब अपलोड हो तो आपके तरफ से मिस ना हो। Thank you so much.